हेलो एवरीवन, मैं हूँ Pratibha, Kanpur kitchen dot com में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गोभी से बहुत ही टेस्टी, मज़ेदार, चटपटी सी रेसिपी बनाने वाले हैं जो कि आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस चटपटी सी रेसिपी को बनाने के लिए हमने लिया हुआ है एक गोभी। तो एक मीडियम साइज़ का फूल गोभी था जिसे हमने इस तरह से काट लिया हुआ है। बहुत ज़्यादा बड़े टुकड़े नहीं रखेंगे और ज़्यादा छोटे भी नहीं रखेंगे। हल्का सा इसमें ये स्टेम रहना चाहिए, ये देखिए इस तरह से। और अब हमने गैस में एक कढ़ाई रखी हुई है, इसमें एक लीटर के जितना पानी गर्म किया हुआ है, एक चम्मच नमक डाल देंगे और पानी में अच्छा सा बॉयल आने देंगे। पानी में अच्छा सा बॉयल आ गया है तो हम इसमें ऐड कर देंगे ये गोभी। गोभी को हमें सिर्फ दो से तीन मिनट तक इस उबलते हुए पानी में रखना है। ये देखिए ऐसे इसे छोड़ दीजिए दो से तीन मिनट तक। गोभी को बस बिल्कुल हल्का सा सॉफ्ट करना है, यानी कि तीन मिनट से ज़्यादा हमें इसे कुक नहीं करना है। गोभी बिल्कुल भी ओवर कुक नहीं होनी चाहिए। तो गोभी को पकते हुए तीन मिनट हो गए हैं तो अब हम इसे निकाल लेंगे। तो इस तरह से हम इसे निकाल लेंगे और इसका सारा जो पानी है वो निचोड़ जाने देंगे। अब यहाँ पर हमने एक प्लेट ली हुई है, इसमें हम डालेंगे दो चम्मच कॉर्नफ्लोर। अगर आपके पास कॉर्नफ्लोर नहीं है तो आप इसमें कॉर्नफ्लोर की जगह अरारोट भी डाल सकते हैं। दो चम्मच डाल देंगे मैदा। साथ ही साथ हम इसमें दो चम्मच ही चावल का आटा डालेंगे, जिससे कि ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी होगा। आधा छोटी चम्मच के जितना हम इसमें काली मिर्ची का पाउडर डालेंगे। एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स। तीखा आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। थोड़ा सा नमक डालेंगे। तो इस पाउडर की क्वांटिटी के हिसाब से आपको नमक डालना है। थोड़ा सा मैंने काला नमक डाला हुआ है। आधा चम्मच मैंने चाट मसाला पाउडर डाला हुआ है। एक चम्मच हम डालेंगे ड्राई जिंजर पाउडर, यानी कि सौंठ का पाउडर डालना है। आधा चम्मच डालेंगे काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। थोड़ा सा डाल देंगे कसूरी मेथी, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा। आधा चम्मच मैंने धनिया का पाउडर डाला हुआ है और आधा चम्मच डालेंगे भुने हुए जीरे का पाउडर। अब हम इसमें एक चम्मच के जितना डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट। आप चाहें तो अदरक लहसुन की पेस्ट की जगह अदरक लहसुन को एकदम फाइनली चॉप करके भी डाल सकते हैं। तो सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और एक पाउडर जैसा तैयार कर लेंगे। बहुत सारे मसालों से मिलकर के ये पाउडर बनेगा। बहुत ही ज़्यादा कमाल का पाउडर है। आप इसे बना करके रख भी सकते हैं और जब भी आपको गोभी टिक्का बनाना हो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप चाहें तो लहसुन और प्याज का पाउडर भी डाल सकते हैं इसमें, उससे भी फ्लेवर अच्छा आएगा। अब ये जो पाउडर हमने तैयार किया हुआ है उसे हमें गोभी के ऊपर ऐसे डालना है ताकि जो पाउडर है गोभी में अच्छे से चिपक जाना चाहिए, क्योंकि जो गोभी है हल्की सी गीली है तो ये बहुत अच्छे से पाउडर सारा जो है इसमें चिपक जाएगा। तो ऐसे अच्छे से मिला दीजिए और लगभग आधा पाउडर के जितना मैंने इसमें ये डाल दिया हुआ है।
या आप चाहें तो एक एक गोभी को ऐसे उठा करके भी इसमें पाउडर से कोट कर सकते हैं। तो जैसे आपको इजी लगे वैसे कर सकते हैं। ये देखिए, इसे हम साइड में रख देंगे। अब हमें गोभी को मैरिनेट करना है। इसके लिए हम तैयार करेंगे। एक बाउल में दो चम्मच मैंने दही लिया हुआ है। एक चम्मच डालेंगे कॉर्नफ्लोर, तो एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर डाला हुआ है मैंने, और एक चम्मच डालेंगे मैदा। एक चम्मच मैंने चावल का आटा भी डाल दिया हुआ है। आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर और एक चम्मच डालेंगे टोमेटो सॉस। एक चम्मच डालेंगे चाट मसाला पाउडर, थोड़ा सा काली मिर्ची का पाउडर डाल देंगे, नमक डाल देंगे। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स करना है, यानी कि हमें इसका पेस्ट जैसा तैयार करना है। अगर गोभी की क्वांटिटी ज़्यादा है तो आप इसे थोड़ा सा ज़्यादा बनाइएगा। ये देखिए, ऐसे हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी ये थोड़ा सा थिक लग रहा है तो हम इसे थोड़ा सा पतला भी कर सकते हैं। यहाँ पर एक छोटा चम्मच मैंने सोया सॉस डाला हुआ है, मिला देंगे अच्छे से। तो ये थोड़ा सा थिक लग रहा है तो आप चाहें तो इसमें एक चम्मच दही डाल सकते हैं। ये देखिए, मैंने इसमें एक चम्मच दही और डाला हुआ है। अच्छे से मिक्स करेंगे, यानी कि हमें इसे अच्छे से फेंट करके एकदम बढ़िया सा पेस्ट तैयार करना है। ये देखिए, इस तरीके का हमारा जो ये पेस्ट है वो तैयार है। अब एक एक गोभी को हमें ऐसे उठाना है और इस पेस्ट में अच्छे से कोट करना है, जैसे कि हम पकौड़े वगैरह बनाने के लिए बेसन में करते हैं वैसे ही करना है। इस तरह से कोट करके इसे रखते जाइए। ये देखिए, ऐसे इसे। और इसमें कोट करने के बाद ये जो सूखा वाला पाउडर बचा हुआ है उसमें हम दोबारा फिर से कोट कर लेंगे। इससे क्या होगा कि ये ना बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे। ये देखिए, ऐसी कोट कर लीजिए, या आप चाहें तो इस तरह से पूरी गोभी को ऐसे इसमें डाल दीजिए और अच्छे से मिला दीजिए। बट अगर आप एक एक करके डालेंगे ना तो वो ज़्यादा अच्छा बनता है, क्योंकि वो ज़्यादा अच्छे से चिपक जाता है और ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं। ये देखिए, फ़िलहाल मैंने कुछ इस तरीके से कर लिया हुआ है। जैसे आपको इजी लगे वैसे कर लीजिए। ये जो पाउडर है उसे ऐसे लगा देंगे और थोड़ी देर के लिए इसे छोड़ देंगे तो ये जो पाउडर इसके ऊपर लगा है वो ऑयल में फ्राई करते वक्त हटेगा भी नहीं और इसमें अच्छे से चिपक भी जाएगा। ये देखिए, ये हमारे इस तरह से सारे तैयार हैं, देख सकते हैं इस तरीके के। अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस में। तो यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रखा हुआ है। मीडियम गरम तेल में हम इन्हें फ्राई करेंगे। तो एक एक करके ये जो गोभी के फ्लोरेट है हम इसमें ऐसे डाल देंगे।
तो तेल की क्वांटिटी के हिसाब से आप इसमें डालिएगा। फ्लेम को मीडियम रखना है, बहुत ज़्यादा धीमा नहीं रखेंगे। डालने के बाद अब हम फ्लेम को लो टू मीडियम के बीच में कर देंगे। शुरुआत में तेज़ रखना है और इन्हें बिल्कुल भी टच नहीं करना है जब तक कि अच्छे से सेट ना हो जाए। तो जब ये एक साइड से अच्छे से फ्राई हो जाएँगे तो आपको दिखने लगेगा, इनका कलर चेंज हो जाएगा। तब आपको इसे ऐसे टर्न कर देना है और दूसरी साइड से भी अच्छे से पका लेना है। ये देखिए, ये अच्छे से हो गए हैं। अभी हमें इन्हें पूरी तरह से नहीं पकाना है क्योंकि अगर आप ज़्यादा क्रिस्पी करना चाहते हैं तो आपको इसे दोबारा फ्राई करना होगा या आप चाहें तो एक ही बार में फ्राई कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मैं इसे दोबारा फ्राई करने वाली हूँ। जब तक वो ठंडे होंगे तब तक हम ये वाले फ्राई करके रेडी कर लेंगे और जो ठंडे हो गए हैं उन्हें हम फिर से फ्राई कर लेंगे। ये देखिए, ऐसे डाल देंगे। दोबारा फ्राई करने से क्या होगा कि बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएँगे। ये देखिए, ये हमारे इस तरह से बन के तैयार हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनते हैं। आप भी इसे ज़रूर ट्राई करिएगा। आपने एक बार इस तरह से गोभी टिक्का बना के खा लिया तो आप बार बार बनाना पसंद। इस गर्मा गर्म गोभी टिक्का को आप टोमेटो केचप के साथ खा सकते हैं या मेयोनीज के साथ खा सकते हैं, आपको बहुत पसंद आएगा। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलती हूँ किसी नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।